नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ग्रुप डी भर्ती को लेकर एक और नया अपडेट आया है और नया अपडेट साथियों आपके लिए खुशखबरी लेकर आया है। कौन सा नोटिस है विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां थी जो हम आप तक शेयर नहीं कर पाए, वो थी आज कोर्ट केस को लेकर। साथियों, हम टेलीग्राम चैनल पर लगातार आप तक अपडेट पहुंचा रहे थे, जो साथी जुड़े हुए हैं उन्हें पता भी है, और जो अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं वो जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि आपको पता है आज दोपहर में यूट्यूब में एक बग आ गया था, जिसकी वजह से साथियों एक बड़ी समस्या थी। टेक्निकल टीम ने आखिरकार उसमें सुधार किया है और हमारा वीडियो अपलोड हो गया। तीन घंटे तक वो वीडियो साथियों कहीं भी शो नहीं हो रहा था, अपलोड हुआ और फिर वो शो नहीं हो रहा था, यानी कि अपलोड तो हो रहा था लेकिन उसके बाद कहीं भी शो नहीं हो रहा था। तो ये समस्याएं आई। फिर हम जो इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाना चाह रहे थे वो समय पर नहीं पहुंचा पाए, ये बड़ी समस्या आज आई। लेकिन उसके बाद टेक्निकल टीम ने इस समस्या को दुरुस्त किया और अब क्या गुड न्यूज आई है, कोर्ट केस से रिलेटेड क्या-क्या अपडेट हैं, कल क्या होने वाला है, आज क्या हुआ है, विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले साथियों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है, क्योंकि लगातार आपके साथ कंधे से कंधे मिलाकर चलने वाला एकमात्र चैनल है जो आपकी समस्याएं आगे पहुंचाता है। उसके बाद साथियों और साथी भी एक्टिव होते हैं, उनके लिए भी धन्यवाद कि वो साथी एक्टिव तो हुए। और अब जो आपको अपडेट मिलने वाला है ये वही अपडेट है जिसको कई मेरे दोस्त हैं वो कह रहे थे कि ऐसा नहीं हो पाएगा, ऐसा नहीं हो पाएगा, और हम लगातार पिछले एक डेढ़ महीने से ये बातें कह रहे हैं। कल जब पोर्टल एक्टिव का नोटिस आया तब कुछ संभावनाएं लोगों को लगी कि अब लोकसभा चुनाव से पहले ग्रुप डी भर्ती पूरी हो सकती है। और अब आपको क्या गुड न्यूज देंगे कि और भी आपको लगने लगेगा कि लोकसभा चुनाव से पहले ग्रुप डी भर्ती पूरी होगी। हमें तो साथियों पहले से इनपुट था और पहले से जो जानकारी आप तक शेयर कर रहे थे कि लोकसभा चुनाव से पहले ग्रुप डी भर्ती की तैयारी हरियाणा सरकार या एचएसएससी पहले से ही कर रहा है, यानी कि इसका जब प्लान बनाया गया था तभी से हम ये जानकारी आप तक शेयर कर रहे हैं। अब विश्वास जिसने किया है उसको पता है, और जिसने उस समय ट्रस्ट नहीं किया उसको अब ट्रस्ट हो रहा है नोटिस देख देख कर। पहले ग्रुप डी भर्ती की बताते हैं, उसके बाद कोर्ट केस की भी साथियों कुछ जानकारी आप तक शेयर करनी है। ग्रुप डी भर्ती का जो नोटिस आया है सीएस ऑफिस की साइट पर आपने वो नोटिस देख भी लिया होगा, नहीं देखा है तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर वो नोटिस हमने उपलब्ध करवा दिया है, जाकर देख सकते हैं। कॉमन कैडर के जो ग्रुप बनाने का प्लान है वो साथियों पहले से प्रोसेस में हमने पहले बताया है। सीएस ऑफिस की तरफ से लगातार मीटिंगें की जा रही हैं, आज भी मीटिंग हुई है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी डिपार्टमेंट की। और एचएसएससी की तैयारी है कि जो अब की बार ग्रुप डी भर्ती वालों को ज्वाइनिंग दी जाए, वो जितनी ज्यादा कोशिश रहेगी, हरियाणा सरकार चाहती है कि जिस डिस्ट्रिक्ट का कैंडिडेट है उसी डिस्ट्रिक्ट में उसको ज्वाइनिंग मिले। इसी के लिए साथियों ये पोर्टल तैयार किया जा रहा है कि क्योंकि टेक्निकल टीम है वो पोर्टल कॉमन कैडर का तैयार करके फिर साथियों जब ज्वाइनिंग का प्रोसेस होगा तो उसमें एक तो फास्ट प्रोसेस होगा, प्रोसेस फास्ट होगा और दूसरा जो होम डिस्ट्रिक्ट है वो मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं रहेंगी। और तीसरा ये भी है कि इसमें ऐसे नहीं है कि ज्वाइनिंग भाई आप सिफारिश से कहीं भी ज्वाइनिंग ले लिया, ऐसा कोई इश्यू नहीं रहेगा। तो उसकी तैयारियां यानी कि कदम कदम के ऊपर अब हरियाणा सरकार है बहुत बारीकी से काम कर रही है और इसका प्रयास आपको तब मिलेगा जब आप ग्रुप डी की ज्वाइनिंग के समय देखोगे। कॉमन कैडर नई भर्ती की तैयारी अभी से शुरू कर दी है, यानी कि 2018 वाली जो भर्ती थी 18,218 पदों के ऊपर, उस भर्ती के बाद जो कॉमन कैडर का प्रोसेस शुरू हुआ था, क्योंकि वो पहली भर्ती थी ग्रुप डी की जिसमें कॉमन कैडर का प्रोसेस शुरू किया गया था। अब एचएसएससी की तरफ से, हरियाणा सरकार की तरफ से पहले ही डिपार्टमेंटली पोस्ट वाइज लिस्ट मांगी जा रही है और उसमें जो एक पोर्टल तैयार होना है उस पोर्टल के हिसाब से ही आपका ज्वाइनिंग का प्रोसेस रहेगा। यानी कि हरियाणा सरकार तो ज्वाइनिंग की तैयारी कर रही है, अब आप अपने लड्डू या रसगुल्ले कब तैयार कर रहे हैं वो आपके ऊपर है। दूसरा साथियों कोर्ट केस की बात करते हैं। कोर्ट केस का जो ग्रुप सी वाला जो सीईटी में कई केस लगे हुए हैं, लेकिन सबसे मुख्य केस था साथियों, उसमें मामला कहां अटका हुआ है? सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर पर ही मामला अटका हुआ है। एक केस इसकी आज सुनवाई थी, अब कल जिस केस की पहले से सुनवाई लगी हुई थी वो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया का है, और आज वाला केस में आज बहस हुई, उसके बाद जब समय कम रहा तो अब इसको कल डेट दे दी गई है, कल बहस यहां से आगे शुरू होगी। यानी कि आज जज साहब को पूरी तरीके से समझा दिया गया है कि क्या केस था, कैसे एग्जाम लिया, पूरा जो प्रोसेस है साथियों इसमें बता दिया गया है कि ये ये इसमें प्रोसेस रहा है। और विपक्ष के जो वकील थे उन्होंने अपनी बातें रखी, सरकार के पक्ष के वकील थे उन्होंने अपनी बातें रखी है। जी साहब ने ज्यादातर एजी साहब ने अपना पक्ष बखूबी रखा है और विस्तार से चर्चा की है, बताई है बातें। अब साथियों जो न्यूज मिल रही है वो ये है कि सरकार के पक्ष में या सरकार की टीम में पॉजिटिव माहौल बना हुआ है। अब आप समझ सकते हैं कि वहां पॉजिटिव माहौल है, इसके पीछे का कारण क्या है। दूसरा यह है कि कल फैसला जरूर आएगा, युवाओं के पक्ष में। अब वो किसी भी हक में जाए, लेकिन वो पक्ष में युवाओं के ही रहेगा, क्योंकि युवा परेशान है कोर्ट केस होने के बाद से ही। कोर्ट केस का सॉल्यूशन जो भी रहेगा, आखिरकार माननीय हाई कोर्ट है, वो सही फैसला करेगा, कभी गलत फैसला नहीं होगा, इसलिए सही फैसला होगा तो युवाओं के हित में ही होगा। और ग्रुप डी वाले अपनी तैयारी कर लें। छप्पन सत्तावन के इश्यू के ऊपर ज्यादा कोई बहस नहीं हुई है, वो कल ही होगी साथियों जो होगी जो। इसलिए जब कोई इश्यू के ऊपर ज्यादा बहस ही नहीं हुई है तो उसके बारे में हम क्या बता सकते हैं। वैसे जो साथी वहां पर गए थे वो अपने हिसाब से बता रहे हैं, चाहे पक्ष के हों चाहे विपक्ष के हों। पक्ष वाले अपने हिसाब से पॉजिटिव वे में बता रहे हैं, विपक्ष वाले अपना पॉजिटिव वे बता रहे हैं। लेकिन चलो सबको गुड न्यूज मिल रही है तो ये भी अच्छी बात है कि युवाओं को गुड न्यूज ही मिलनी चाहिए। अब ये वीडियो ज्यादा लंबा नहीं करते हैं। ग्रुप डी वालों के लिए गुड न्यूज तैयार है साथियों। हम लगातार कहते आ रहे थे कि लोकसभा चुनाव से पहले ग्रुप डी भर्ती होगी तो होगी। आप सच्चाई आपके सामने इन नोटिसों के माध्यम से देख रहे होंगे कि कैसे ताबड़तोड़ तरीके से हरियाणा सरकार है वो प्रोसेस को कर रही है या एचएसएससी प्रोसेस को कर रही है। अब एचएसएससी के साथ हरियाणा सरकार का नाम इसलिए लिया जा रहा है कि साथियों सीएस ऑफिस के द्वारा जो कॉमन कैडर का पोर्टल तैयार किया जा रहा है, तो कोशिश तो हरियाणा सरकार के यहाँ भी हो रही है। तो आप देख सकते हैं जल्दी ही आपको खुशखबरी मिलने वाली है। ऐसे ही भर्तियों से रिलेटेड जानकारी सबसे पहले और विश्वसनीय आप तक पहुंचाते रहेंगे। आपकी समस्याएं हैं वो लगातार उठाते रहेंगे। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।